ऑप्शन ट्रेडिंग करते होंगे तो आपको पता है कि ऑप्शन ट्रेडिंग में हम दो मिनट में लाखों का प्रॉफिट बना सकते हैं और दो ही मिनट में हमें लाखों का नुकसान भी हो सकता है। प्रॉफिट हमें तब होगा जब हमारी नॉलेज अच्छी होगी, हमारी लर्निंग अच्छी होगी और हम मार्केट के साइकोलॉजी को समझ के काम करेंगे तो हमें प्रॉफिट होगा। लॉस हमें तब होगा जब हम मार्केट में बिना नॉलेज और बिना लर्निंग के काम करेंगे। और सबसे ज़्यादा अगर लॉस किसी को होता है तो वो होता है Option Buyer को। और लॉस होने की सबसे बड़ी वजह मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि जितने भी बिगिनर Option Buyer हैं उनको ना तो मार्केट की साइकोलॉजी को समझना है, ना ही लर्निंग पे काम करना है। उन्हें सिर्फ एक चीज़ से मतलब है, वो है स्ट्रैटेजी। और मैं आपको पचास बार बता चुका हूँ कि सिर्फ स्ट्रैटेजी मात्र से आप मार्केट में प्रॉफिट नहीं बना पाओगे और लॉस होने का सबसे बड़ा कारण यही है। और आप लोग बोलते हो कि Option Buyer से ज़्यादा पैसा Option Seller बनाता है, उसका रीज़न मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप ऑप्शन बाइंग करते हो तो आप ऑप्शन बाइंग पाँच सौ रुपये से भी कर सकते हो और हज़ार रुपये से भी कर सकते हो। लेकिन अगर हम ऑप्शन सेलिंग की बात करें तो ऑप्शन सेलिंग आप पाँच सौ रुपये और हज़ार रुपये से नहीं कर सकते हो। ऑप्शन सेलिंग करने के लिए, बेचने के लिए कम से कम आपके पास एक से डेढ़ लाख रुपए होना चाहिए। अगर आप मार्केट में बिना नॉलेज के ऑप्शन सेलिंग करेंगे तो सारा कैपिटल आपका एक मिनट में जीरो हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो अगर आप ऑप्शन बाइंग करते हैं, ऑप्शन बाइंग में आपको अभी तक लॉस हो रहा है, तो मैं आपको पांच ऐसी चीज़ें बताऊंगा, अगर आप इस पर ध्यान दे लेते हैं तो आपका लॉस होना कम हो जाएगा और मार्केट से आप एक अच्छा प्रॉफिट बना पाएंगे। पहली चीज़ आपको ध्यान में रख के काम करना है वो है टारगेट, क्योंकि जो बिगिनर ऑप्शन ट्रेडर होते हैं वो दिन भर ट्रेड लेते रहते हैं और ट्रेड करते रहते हैं, उनका कोई टारगेट नहीं होता है और यही सबसे बड़ी वजह है लॉस करने की। मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे मान लो किसी ने कोई एक ट्रेड लिया, उसमें उसको दो हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन वो दो हज़ार का प्रॉफिट बुक नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि वो इंतजार करता रहता है अभी ये दो हज़ार का चार हज़ार होगा, छः हज़ार होगा, आठ हज़ार होगा, और वो आठ हज़ार नहीं होता है। जो दो हज़ार का आपका प्रॉफिट हो रहा होता है वो लॉस में कब कन्वर्ट हो जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। तो मैं आपको बता रहा हूँ, जब भी आप मार्केट में काम करने जाओ, चाहे एक ट्रेड लो चाहे दो ट्रेड लो, आपका टारगेट सेट होना चाहिए। चाहे आपका हज़ार टारगेट हो, चाहे दो हज़ार टारगेट हो, चाहे पाँच हज़ार टारगेट हो, जैसे ही आपका टारगेट अचीव हो आप मार्केट से बाहर आ जाओ। सेम डे पे आप ट्रेडिंग मत करो। अगर आप बिना टारगेट के मार्केट में काम करते रहोगे तो आप ट्रेड लेते रहोगे और आपको लॉस होता रहेगा। तो अगर आपको मार्केट में लॉस करने से बचना है तो आपका टारगेट हमेशा मार्केट में एंट्री करने से पहले सेट होना चाहिए कि मुझे इतने का प्रॉफिट हो जाएगा तो मैं मार्केट से बाहर आ जाऊंगा और सेम डे पे एंट्री नहीं करूंगा मार्केट में। तो आपको ये बात ध्यान में रख के काम करना है जब भी आप मार्केट में काम करें। दूसरी चीज़ जो आपको ध्यान में रख के काम करना है वो है आपका कैपिटल। आपको पूरे कैपिटल से अपने कभी भी ट्रेडिंग नहीं करनी है, चाहे आपकी कैपिटल एक लाख की है, चाहे आपकी कैपिटल दो लाख की है, या फिर आपकी कैपिटल दस हज़ार की है। क्योंकि अगर आप पूरे कैपिटल से अपने ट्रेडिंग करते हो तो अगर आपको लॉस हो जाएगा, मान लो मार्केट में कुछ भी हो सकता है, मार्केट में आपको प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। अगर आपकी पूरी कैपिटल जीरो हो जाएगी तो आपके पास पैसे ही नहीं बचेंगे कि आप रिकवर कर सकें। तो अगर आपके पास पचास हज़ार की कैपिटल है तो मैं आपको बोलता हूँ कि सिर्फ बीस हज़ार से ट्रेडिंग करिए, तीस हज़ार रुपये आप बचा के रखिए। अगर मार्केट में कुछ भी होता है या फिर आपको प्रॉफिट होता है, लॉस होता है, तो जब आपको लॉस होगा तो कम से कम उस पैसे तीस हज़ार रुपये से आप अपने पैसे को रिकवर कर सकते हैं। लेकिन जब आपकी पूरी कैपिटल जीरो हो जाएगी तो आपके पास एक रुपये भी नहीं होगा कि आप अपना पैसा रिकवर भी कर पाएँ। तो मैं आपको हमेशा से यही बोलता हूँ कि आप अपने पूरे कैपिटल से ट्रेडिंग मत करिए, जो भी आपका कैपिटल है उसका दस परसेंट बीस परसेंट आप अपने पास बचा के रखेंगे तो आपका फ्यूचर में काम आएगा, आप अपना पैसा रिकवर कर सकते हैं एटलीस्ट। तीसरी बात जो आपको ध्यान में रख के काम करना वो है स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन। मैं आपको बता रहा हूँ बहुत सारे लोग यही गलतियाँ करते हैं जिसकी वजह से उनको लॉस होता है। जितने भी नए Option Buyer होते हैं वो करते क्या है, वो आउट ऑफ the money में काम करते हैं और आउट ऑफ the money की जितनी भी स्ट्राइक प्राइस होती है सबकी इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो होती है। इंट्रिंसिक वैल्यू का मतलब मैं आपको समझाता हूँ, जैसे कि मान लो आपने कोई पचास रुपये की प्रीमियम खरीदी, अब जब आप थर्सडे के दिन जाएंगे जिस दिन एक्सपायरी होती है उस दिन उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। लेकिन अगर वहीं आप इन the money की कोई स्ट्राइक प्राइस खरीदते हैं, मान लो आपने सौ रुपये की कोई इन the money की स्ट्राइक प्राइस खरीदी, तो थर्सडे के दिन पूरी प्रीमियम की वैल्यू उसको जीरो नहीं होती है, कुछ ना कुछ पैसे आप वहाँ से काट सकते हैं। तो पैसे ना होने की वजह से जो Option Buyer होते हैं, बिगिनर Option Buyer होते हैं, वो काम करते हैं आउट ऑफ the money में, जिसकी वजह से उनको लॉस होता है। तो मैं तो आपको यही बोलूँगा कि जब भी आप काम करें इन the money में काम करें। इन the money की जितनी भी स्ट्राइक प्राइस होती है सबकी इंट्रिंसिक वैल्यू स्ट्रांग होती है, तो एटलीस्ट आपके पूरे प्रीमियम की वैल्यू जीरो नहीं होगी, कुछ ना कुछ पैसे आप वहाँ से काट सकते हैं। चौथी चीज़ जो आपको ध्यान में रख के काम करना है वो है रिवेंज ट्रेडिंग। अगर आप रिवेंज ट्रेडिंग करना बंद कर देते हैं तो मार्केट की आधी प्रॉब्लम आपकी यहीं सॉल्व हो जाती है, बस आधी प्रॉब्लम बचती है जो कि आप अपने आप की लर्निंग आपकी अच्छी कर लेंगे, आप नॉलेज अच्छी कर लेंगे, मार्केट की साइकोलॉजी समझ लेंगे, तो आपकी आधी प्रॉब्लम ऐसे ही सॉल्व हो जाएगी। मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। मान लो आपने पचास हज़ार का लॉस कर दिया, मार्केट में आपको पचास हज़ार का लॉस हो गया। अब आप साइको हो जाते हो, मुझे कि मुझे अपना पैसा रिकवर करना है, रिवेंज ट्रेडिंग करनी है, तो आपको पचास हज़ार का लॉस हुआ होता है। अब आप निगेटिव माइंडसेट से मार्केट में काम करते हो कि मुझे बस रिकवर करना है, कैसे भी करके रिकवर करना है, तो आप कोई सा भी ट्रेड उठा लेते हो अपना पैसा रिकवर करने के चक्कर में, तो आपको पचास हज़ार का लॉस हुआ होता है, आप रिकवर करने के चक्कर में बीस हज़ार तीस हज़ार का लॉस और करा लेते हो। तो जब भी आप अपना पैसा रिकवर करो, अगर मान लो आपको सेम डे पे लॉस हुआ है तो आप उस दिन मत करो, आप दूसरे दिन करो, एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ मार्केट में जाओ, उसके बाद अपना पैसा रिकवर करो। सेम डे पे आप मत करो, आप और लॉस करके वहाँ से उठोगे। अगर आपको पचास हज़ार का लॉस हुआ है तो अगर आप रिवेंज ट्रेडिंग करना चालू करोगे तो बीस हज़ार का लॉस आप और करके उठोगे। तो आपके लिए अच्छा ये होगा कि जिस दिन आपको लॉस हो उस दिन रिवेंज ट्रेडिंग मत करिए, आप नेक्स्ट डे आइए और एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ मार्केट में काम करिए और अपना पैसा रिकवर करिए। पांचवी चीज़ जो आपको ध्यान में रख के काम करना वो है एग्जिट प्लान। मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूँ सुबह नौ पंद्रह पे मार्केट में एंट्री कर लेंगे और शाम को साढ़े तीन बजे तक मार्केट में काम करते रहते हैं। कोई सा भी ट्रेड उनको दिख रहा है वो ट्रेड ले रहे हैं, चाहे उसमें प्रॉफिट हो रहा है चाहे उसमें लॉस हो रहा है, उससे उनको फ़र्क नहीं पड़ता है। और लास्ट में पता क्या चलता है कि जितना मार्केट में उन्होंने प्रॉफिट नहीं करा उससे ज़्यादा उन्होंने ब्रोकरेज पे कर दिया। तो मार्केट में आप ब्रोकरेज मत पे करिए, आप आइए तो मार्केट में प्रॉफिट बना के जाइए। और प्रॉफिट आपको तभी होगा जब आप एक अच्छा ट्रेड लोगे। जब आप अच्छा ट्रेड नहीं लोगे तो मार्केट में आपको सिर्फ और सिर्फ लॉस होगा। पूरा दिन ट्रेडिंग करने का कोई मतलब नहीं है। पूरा दिन ट्रेडिंग आप करेंगे तो इससे ये नहीं होगा कि आप बहुत ज़्यादा प्रॉफिट बना के वहाँ से उठोगे। हंड्रेड परसेंट आपको लॉस होगा। तो मार्केट में एंट्री करने से पहले आप अपना एक माइंडसेट बना के जाइए कि मैं एक से दो ट्रेड लूँगा, चाहे मुझे प्रॉफिट हो या लॉस हो, मैं मार्केट से एग्जिट कर दूंगा, सेम डे पे ट्रेडिंग नहीं करूंगा। और आपको क्या लगता है कि जिनको आप फॉलो करते हैं, जिनसे आप इंस्पायर होते हैं, वो डेली ट्रेडिंग करते हैं, पूरा दिन ट्रेडिंग करते हैं? नहीं करते हैं। जो ट्रेड्स में वो कॉन्फिडेंट होते हैं कि मुझे इस ट्रेड से प्रॉफिट होगा, वो वही ट्रेड लेते हैं। अगर उनको कोई अच्छा ट्रेड नहीं दिखता है तो उस दिन वो ट्रेड नहीं करते हैं। तो पूरा दिन ट्रेडिंग मत करिए, अपना एक एग्जिट प्लान बना के जाइए मार्केट में, और जैसे ही आपका प्रॉफिट हो या फिर आपका टारगेट अचीव हो, आप मार्केट से बाहर आ जाइए। तो अगर आप इन सारी बातों को ध्यान में रख के काम करते हैं तो आपके लॉस होने के चांसेस बहुत हद तक कम हो जाएंगे और मार्केट में आप एक अच्छा प्रॉफिट बना पाएंगे अगर आप ये सारी बातों को फॉलो करते हैं तो। अब मैं आपको बता देता हूँ, मैंने स्टार्टिंग में भी वो आपको बोला था कि सिर्फ स्ट्रैटेजी मात्र से कुछ नहीं होता। मैं अभी भी आपको बोल रहा हूँ कि सिर्फ स्ट्रैटेजी के पीछे आप मत भागिए, आप अपनी लर्निंग स्ट्रॉन्ग करिए, नॉलेज को बढ़ाइए और मार्केट के साइकोलॉजी को समझ के काम करिए, प्रॉफिट आपको अपने आप होगा। अगर आप स्ट्रैटेजी के पीछे भागेंगे तो आपको मान लो कि किसी ने कोई स्ट्रैटेजी बता भी दिया तो आपको बैक टेस्ट करना पड़ेगा। जब आप बैक टेस्ट करेंगे तो उसमें ये कोई हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है कि आपको प्रॉफिट होगा ही, लॉस भी हो सकता है। तो अगर आप अपनी नॉलेज अच्छी रखोगे तो आपको कभी भी स्ट्रैटेजी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको प्रॉफिट अपने आप हो जाएगा। तो मार्केट में स्ट्रैटेजी के पीछे मत भागो, नॉलेज के पीछे भागो। जब आपकी नॉलेज अच्छी हो प्रॉफिट आपको अपने आप हो जाएगा, प्रॉफिट के बारे में आपको सोचना ही नहीं पड़ेगा। तो मैं आपको बता रहा हूँ, जब भी आप मार्केट में काम करो इन सारी बातों को आपको ध्यान में रख के ही काम करना है, आपके लॉस बहुत हद तक कम हो जाएंगे, आप मार्केट से एक अच्छा प्रॉफिट बना पाएंगे।